निशा जिंदल नाम आप लोगों को सुना सुना सा रग रहा होगा ये वो ही फर्जी नाम है जिसके जरीए एक लड़के ने करीब 10,000 लोगों को लंबे वक्त तक बेवकूफ बनाया है फेस्बुक पर निशा जिंदल नाम की प्रोफाइल के 10,590 फॉलोवर्स थे लेकिन इस सारे फॉलोवर्स को 17 अप्रेल की शाम को तब एक तगड़ा जड़का लगा जब उन्हीं निशा की प्रोफाइल पर किसी लड़की की बजाए पलिस कस्टडी में एक लड़की की फोट किया जो फेस्बुक पर लड़की के नाम से फर्जी प्रोफाइल हैंडल कर रहा था फर्जी प्रोफाइल को उसने नीशा जंदल नाम दिया नीशा जंदल की प्रोफाइल पिक्चर में रवी ने एक लड़की की तस्वीर का स्तमाल किया था बायू में लिखा था मैं अपन 13 अप्रेयल को किये पोस्ट में निशा जिंदल ने ये लिखा कि अजीब लगता है कि मेरी उम्र 35 रनिंग चल रही है और अभी तक शादी नहीं हुई मेरी उम्र की बहुत कम स्तरिया है जो मेरी फेस्बुक फ्रेंड लिस्ट में है और हैं भी तो मुझसे बड़ी है या मेरी उम्र से 5 से 15 साल चोटी है पर मेरे जीवन में ये अच्छी बात है कि मैं अपनी उम्र की लेडीस जैसी नहीं दिखती हूँ और ये मुझे एक गौड गिफ्ट है रवी नाम के इस लड़के ने अपनी नकली नीशा जिंदल अकाउंट से कई सामप्रदाइग भड़काओ पोस्ट भी किये हैं जिसके लिए उसके तलाश की जा रही थी गिरफतार करने के बाद पुलिस ने इस लड़के से अपना फोटो डाल कर कमेंट करवाई पुलिस ने लिखवाया मैं पुलिस कस्टडी में हूँ और मैं ही नीशा जिंदल हूँ इस कैप्शन के साथ फोटो देखकर हजारो दिल तूड गए जो की नीशा जिंदल के दिवाने थी ये सब देखते ही कमेंट्स की बारिश होगे वो सारी कमेंट भी हम आपको बता देते हैं जो लोगों ने नीशा जिंदल का असली फोटो देखने के बाद की है कमलेश दुबे नाम के व्यक्ति ने लिखा कि आज दिनांक 18 अप्रेल 2020 शनिबार को मैं प्रतिग्या करता हूँ कि आज से फेस्बुक पर किसी भी अंजान महिला इस तरी को दीदी नहीं कहूंगा क्योंकि वो दीदी जब जीजा बनती है तो बहुत दुख होता है कमलेश दुबे ने एक और कमेंट करते हुए लिखा कि अब तो इस दुनिया से विश्वास ही उड़ गया है वहीं हेमंत यादव नाम के एक यूजर में लिखा कि मीरा पाशा से कॉंटेक करके उतरप्रदेश की मुखिमंतरी से मिलकर उसका नाम नीशाजिंदर करवा देते हैं जिसको भी नीशाजिंदर से बात करने की आदत हो गई होगी वो कर लेगा 36 गड़ के मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने भी इस मामले को लेकर ट्वीट किया उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि किसी भी धोकेबास को बक्षा नहीं जाएगा अब उन तत्वों के बारे में खुलासा करते हैं जो गुम्रहा करने का मकसद रखते हैं अच्छा काम किया रायपूर पुलिस पुलिस रवी द्वारा बनाये गए अन्य फजी सोशल मीडिया अकाउंट के बारे में पता लगा रही है अब भई नीशा जिन्दर ने सबका दल तो तोड़ ही दिया लेकिन एक बात ये अच्छी हुई कि लोगों के साथ फ्रॉड होने से बच गया इसलिए जब भी आप अपने किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर कोई फ्रेंड बनाते हैं किसी की फ्रेंड रिक्वेस्ट एकसप्ट करते हैं या उससे किसी भी तरह की बात करते हैं उससे घुलते हैं मिलते हैं इससे पहले आप अच्छे से जाच ले परक लें कि आप ज इस अंजान से जुड़ रहे हैं उससे बाते कर रहे हैं वो वाकई में सही है या नहीं आपकी एक गलती आपको बहुत भारी पड़ सकती है और इससे उन लोगों को फायदा मिल सकता है जो साइबर क्राइम करने की धुन अपने दिमाग में चड़ा चुके हैं इसलिए इन सब से बचने का तरीका यही है कि आप सुरक्षित रहें और सावधानी के साथ किसी को भी अपना दोस्त बनाएं खासकर अंजान लोगों को दोस्त बनाने से पहले उनके साथ बातें शेयर करने से पहले अपने फोटो वीडियो उनके साथ शेयर करने से पहले दस बार सोचें औ और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का उप्योग सावधानी से करें